जैसे कि आप लोगों को पता है, बहुत सारी टू व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अपनी नई नई व्हीकल निकाल रही है Indian market में ताकि उनकी सेल बढ़े और जो उन्होंने पेंडेमिक में झेला है उससे उभर पाए। तो अब इस रेस के अंदर होंडा मोटरसाइकिल भी शामिल हो गई है। उसने अब Honda Grazia 125 Repsol team edition launch कर दिया है Indian market में, जो कि काफ़ी स्पोर्टी डिज़ाइन के साथ आई है और इसके अंदर आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर देखने को मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाला हूँ कि होंडा कंपनी ने जो ग्राजिया लॉन्च की है 125 Repsol Team Edition, इसमें इसकी डिटेल में बात करूँगा मैं कि इसके अंदर इंजन कितने का मिल रहा है, इसका डिज़ाइन क्या है, उसका प्राइस कितनी है। मेन मुद्दा हमेशा ये होता है कि प्राइस कितनी है और इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। तो मैं इसके बारे में इसी वीडियो में बात करूँगा। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो कि जो होंडा का नया ग्राजिया आई है टीम एडिशन वाली, वो कैसी है, तो ये वीडियो पूरी एंड तक देखना। इसमें मैं इसी बारे में बात करूँगा। तो बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो होंडा मोटरसाइकिल ने 15 नवंबर को इस scooter को लॉन्च कर दिया Indian market में, जिसका नाम है, जो बता चुका हूँ, Honda Grazia 125 Repsol team edition. इस scooter को लॉन्च होने के बाद Indian market में अब जो स्कूटर्स को ज़्यादा यूज़ करते हैं, मतलब scooter ज़्यादा प्रेफर करते हैं, उनके लिए एक ऑप्शन और आ गया जो कि बेहतरीन ऑप्शन है। तो होंडा मोटरसाइकिल एंड scooter के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने ये बताया है कि Repsol Honda racing team race track पर कंपटीशन को बढ़ावा देता है, मतलब इसकी जो कंपटीशन की भावना है उसको बढ़ाता है। उन्होंने आगे ये बताया है कि रेसिंग में होंडा का जो फ्यूचर है उसको और आगे बढ़ाने के लिए और इंडिया में रेसिंग के जो लवर्स हैं उनके लिए होंडा ग्राजिया को लॉन्च करना काफ़ी बड़ा कदम है होंडा के लिए और ये काफ़ी खुशी की बात है उनके लिए। तो अब बात कर लेते हैं Honda Grazia 125 Repsol team edition के फीचर्स और डिज़ाइन की। तो कंपनी की तरफ से Honda Grazia 125 Repsol Team Edition में orange wheel rims है और इसके साथ इसके अंदर एलईडी डीसी हेडलैम्प है, मल्टी फंक्शन स्विच है, इंटीग्रेटेड पासिंग स्विच है, इंजन कट ऑफ के साथ side stand indicator, intelligent instrument display, 3 step adjustable rear suspension और फ्रंट के अंदर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन जैसे काफ़ी सारे फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। और साथ के साथ ही इस scooter का जो डिज़ाइन है काफ़ी स्पोर्टी लुक है और साइड पैनल पे स्प्लिट एलईडी पोजीशन लैंप भी दिए गए हैं। और अगर मैं बात करूँ इस scooter के इंजन और गियर बॉक्स की, जिनको नहीं पता मैं बता दूं, इस scooter के अंदर होंडा कंपनी ने गियर बॉक्स लगाया हुआ है, मतलब इसके अंदर गियर लगेगा, क्योंकि रेसिंग के लिए निकाला तो भैया गियर तो लगाना ही पड़ेगा ना, नॉर्मल तो नहीं निकाला, ये रेसिंग के लिए निकाला, रेस एडिशन इसलिए है ये। तो Honda Grazia 125 Repsol के अंदर 123.9 सीसी का इंजन मिलता है आपको, जो कि 8.2 बीएचपी का पावर देता है और 10.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। साथ ही कंपनी की तरफ से इस scooter में ऑटोमेटिक गियर बॉक्स मिलते हैं आपको। तो होंडा कंपनी ने जो ये scooter निकाला है Honda Grazia 125, ये काफ़ी अच्छा scooter है क्योंकि काफ़ी अच्छा पावर जनरेट कर रहा है ये। और इसकी जो प्राइस है ये सत्ताईस हज़ार एक सौ रुपये के आसपास है, जो कि एक्स-शोरूम है। ऑन रोड बढ़ते बढ़ते ये हो जाएगा, समझ जाओ 90 के आर पार जाएगा ये। तो होंडा ग्राजिया ने भी अपना नया scooter निकाल दिया है, जो कि पेट्रोल scooter है, इलेक्ट्रिक scooter नहीं है। तो अगर आप लोग भी कोई पेट्रोल scooter देख रहे थे तो एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इसकी स्पीड भी अच्छी है, पावर भी अच्छी है और लुक तो है ही ज़बरदस्त, क्योंकि Repsol Edition है तो रेसिंग के लिए तो भैया रेप्सोल ही बेस्ट होता है। बाकी अगर आपको बाइक से कार से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या कोई पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आप लोगों को मेरे चैनल पर बने रहना पड़ेगा। और अगर चाहो तो मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम करके फॉलो भी कर सकते हो। बाकी इस वीडियो को सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो आपको पता है क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।